के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
हाँ उनके यहाँ एक कमरा।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे YouTube channel Money Masti पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे तीन स्टॉक के बारे में जो फ़िलहाल शॉर्ट टर्म में आपको अच्छा पैसा बना के दे सकते हैं। दोस्तों, हम प्योर प्राइस सेक्शन की बात करते हैं और रिस्क रिवार्ड के पैरामीटर्स पर स्टॉक्स को बैठाने की कोशिश करते हैं। चलिए दोस्तों, हम पहले स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो इन सभी स्टॉक्स को ट्रैक करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल Money Masti को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आप सर्च करेंगे Money Masti को, अभी वो न्यू चैनल है, निश्चित रूप से आपको उसको ज्वाइन कर लेना चाहिए। वहाँ पर आपको लेटेस्ट इंट्राडे अपडेट्स और शॉर्ट टर्म अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी। चलिए दोस्तों, आज की हम वीडियो शुरू करते हैं और आपके सामने पहला स्टॉक है जिसका मार्केट कैप आप देख सकते हो चार हज़ार तीन सौ उनतालीस करोड़ है। करंट मार्केट प्राइस एक सौ पंचानवे की है। हाई लो की अगर हम बात करें तो एक सौ अंठानवे की हाई है और जबकि पंचानवे का लो रहा है। मुझे लगता है अगर आप थोड़े से बुद्धिमान हैं तो निश्चित रूप से आपने स्टॉक को पकड़ लिया होगा। लेकिन चलिए दोस्तों, फ़िलहाल हम बात करेंगे आगे की। जो स्टॉक की पी है वो संतावन दशमलव आठ की है, जबकि इंडस्ट्री की पी है तो इक्कीस दशमलव एक छः की है दोस्तों। निश्चित रूप से पहले आंकड़े पर महंगा दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, और भी आंकड़े हम देखते हैं। बुक वैल्यू की बात करें पचास दशमलव दो है। अगर हम प्राइस टू बुक की बात करें दोस्तों तीन दशमलव आठ नौ की है, जबकि ईपीएस की बात करें तो चार दशमलव पाँच नौ का ईपीएस है। फेस वैल्यू की बात करें दोस्तों एक की फेस वैल्यू है, जबकि डिविडेंड यील्ड की बात करें तो zero point five one one की डिविडेंड यील्ड आपको दिखाई देती है। चलिए दोस्तों, मार्केट कैप भी हमने देख लिया तो चार हज़ार तीन सौ उनतालीस का मार्केट कैप है। वहीं इंटरप्राइज वैल्यू की अगर हम बात करें दोस्तों तो चार हज़ार चार सौ तिहत्तर करोड़ इंटरप्राइज वैल्यू है। चलिए दोस्तों, डेप्ट टू इक्विटी की हम सबसे पहले बात करेंगे, उसके बाद डेप्ट टू इक्विटी के बाद हम सेल्स पर देंगे तो जीरो पॉइंट वन फोर की डेप्ट टू इक्विटी है दोस्तों, जबकि इंटरेस्ट कवरेज रेशियो साथ ही चार दशमलव सात चार की इंटरेस्ट कवरेज रेशियो दोस्तों, पॉजिटिव पॉइंट नंबर वन दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम सेल्स पर पहुंचते हैं जहां पर सात दशमलव आठ चार प्रतिशत की आप सेल्स पा रहे हो। चलिए सेल्स का आपने अगर देख लिया तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी आप देख लो दोस्तों। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का आंकड़ा आपके सामने ओवरऑल है दस प्रतिशत का, जबकि पाँच साल का पंद्रह प्रतिशत ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन का रहा है। निश्चित रूप से बेहतर दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, आगे की पैरामीटर्स को हम देखते हैं तो रिटर्न ऑन इक्विटी को हम चेक कर लेते हैं दोस्तों। ग्यारह दशमलव आठ का रिटर्न ऑन इक्विटी ओवरऑल रहा है, जबकि रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर हम बात करें पाँच साल की तो इक्कीस प्रतिशत की रिटर्न ऑन इक्विटी है दोस्तों। बहुत ही उम्दा रिटर्न ऑन इक्विटी है दोस्तों। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की अगर हम बात करें दोस्तों तो चौदह दशमलव छः प्रतिशत की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है। ओवरऑल की अगर हम बात करें दोस्तों तो आप चौदह दशमलव छः पा रहे हो, जबकि पाँच ईयर्स की अगर हम बात करें तो उन्नीस दशमलव तीन की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड आप पा रहे हो दोस्तों, जो कि बहुत ही उम्दा फ़िलहाल दिखाई देती है। चलिए दोस्तों, इसके अलावा भी हम जो पैरामीटर्स देखेंगे उसमें प्लेज परसेंटेज आता है जीरो पॉइंट जीरो प्रतिशत की प्लेज परसेंटेज है दोस्तों, और रिटर्न ऑन एसेट आठ दशमलव तीन एक प्रतिशत का रिटर्न ऑन एसेट है दोस्तों। तो ये दोस्तों ये था फिलहाल। वहीं कैश फ्लो की अगर हम बात करें दोस्तों तो कैश फ्लो तेईस दशमलव नौ का फिलहाल फ्री कैश फ्लो है, जबकि नेट प्रॉफिट की बात करें तो एक सौ एक करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, निश्चित रूप से फंडामेंटल के पैरामीटर्स पर फ़िलहाल अच्छा आंकड़ा दिखाई देता हुआ नज़र आता है दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे कंपनी के नाम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का नाम है century ply board India limited. जी हाँ दोस्तों, आप इस कंपनी को अगर आपने सुना होगा, इस कंपनी को ट्रैक किया होगा तो निश्चित रूप से उसका प्राइस एक्शन भी आपने देखा होगा। आप प्राइस एक्शन की अगर हम बात करें तो एक साल में बहुत अच्छा प्राइस एक्शन फिलहाल दिखाई देता है। यहाँ पर रिस्क रिवार्ड फेवरेबल बैठता है। मुझे लगता है आपको यहाँ पोजीशंस बनाई रख, बनाए जानी चाहिए और अगर आपने पोजीशंस बना रखी है तो आपको नेक्स्ट टारगेट के लिए होल्ड करना चाहिए। चलिए दोस्तों, हम stop loss और टारगेट की हम बात कर लें दोस्तों। पचास से मूविंग पचास दिन के मूविंग एवरेज से ये फ़िलहाल प्राइस ऊपर दिखाई देता है, साथ ही साथ दो सौ दिन के मूविंग एवरेज से भी प्राइस ऊपर दिखाई देता है। चलिए दोस्तों, करंट मार्केट प्राइस तो आपने देख ही लिया है। हम बात करेंगे stop loss की, जहां पर आपको stop loss रखना है दोस्तों। फ़िलहाल शॉर्ट टर्म के लिए, शॉर्ट टर्म का मतलब है दोस्तों हम कल से लेकर मतलब एक दिन से लेकर दस दिनों तक, मतलब टू वीक्स की बात करते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, हम ट्रेडिंग डे से उस ट्रेडिंग डे से टू वीक्स तक की बात करते हैं, मतलब ट्रेडिंग टू वीक्स की बात करते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आपके सामने stop loss का आंकड़ा मैं प्रस्तुत करने जा रहा हूं, जहां पर आपको stop loss रखना है जो कि इमीडिएट आपको रखना है, वो एक सौ सत्तर रुपये का stop loss रखना है, एज वेल एज आपको एक सौ चौंसठ का भी stop loss रखना है। अगर एक सौ सत्तर पर ये प्राइस पहुंचता है तो आपको अलर्ट हो जाना है, अगर प्राइस फेल होता है और एक सौ चौंसठ की तरफ बढ़ता है तो आपको एग्जिट कर जाना है। चलिए दोस्तों, हम अब बाइंग प्राइस की बात कर लें तो दोस्तों एक सौ संतानवे, एक सौ पंचानवे का बाइंग प्राइस है। आपको निश्चित रूप से एक सौ पचासी, एक सौ अस्सी, एक सौ पचहत्तर तक निश्चित रूप से बाई करते रहना है दोस्तों। जब भी गिरावट मिले दो से तीन चार प्रतिशत की फिलहाल करेक्शन में आपको बाई करते रहना दोस्तों। At the at current market price पर भी आपको at the at C N P पर भी आपको बाई करना है दोस्तों। आपको टारगेट क्या रखना है दोस्तों, आपको टारगेट रखना है जो कि पहला टारगेट है दो सौ पंद्रह रुपये का फर्स्ट टारगेट।
सेकेंड टारगेट है दो सौ चालीस रुपये का, साथ ही साथ तीसरा टारगेट है दो सौ सत्तर रुपये का। दोस्तों निश्चित रूप से इसके अलावा भी टारगेट जो बनता है दोस्तों दो सौ नब्बे रुपये का बनता है। चलिए दोस्तों हम ये इस टारगेट के लिए इस स्टॉक को होल्ड करेंगे। मैंने stop loss भी बता दिया, टारगेट भी बता दिया। चलिए दोस्तों अब हम दूसरे स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों आपके सामने दूसरा स्टॉक है जिसका मार्केट कैप आप देख सकते हो 909 करोड़ की मार्केट कैप है, जहां आप करंट मार्केट प्राइस पा रहे हो चौवन दशमलव चार की, हाई लो पा रहे हो चौवन दशमलव नौ का हाई है जबकि 24 का लो रहा है। दोस्तों मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि हमारे टेलीग्राम चैनल में अगर आप ज्वाइन करते हैं तो मैं इसके बारे में अपडेट्स देता रहता हूं। इन सभी स्टॉक्स को जिनको मैं ट्रैक कर रहा हूं उन सभी के बारे में अपडेट्स देता रहूँगा। अदरवाइज़ आप अपने financial advisor से ज़रूर इस स्टॉक्स पर सलाह लें, मेरी रिक्वेस्ट है, इसकी मेरी ये मेरी एडवाइस भी आप समझें। चलिए दोस्तों हम आगे की बात करते हैं, जहां पर आप स्टॉक का पी देख सकते हो, जहां पर स्टॉक का पी गायब है। अगर हम बुक वैल्यू की बात करें तो पच्चीस दशमलव एक की बुक वैल्यू है। डिविडेंड यील्ड की बात करें डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, छोटी सी कंपनी है दोस्तों माइक्रो कैप की। चलिए दोस्तों हम फ़िलहाल आगे की बात कर लें तो आपको डेप्ट टू इक्विटी फ़िलहाल मैं आंकड़ा बताता हूं, जहां 0.42 का डेप्ट टू इक्विटी है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो निश्चित रूप से बेहतर है दोस्तों डेप्ट टू इक्विटी से। चलिए दोस्तों हम सेल्स की अगर हम बात करें तो आपके सामने सेल्स का आंकड़ा हम बताते हैं दोस्तों, जहां पर आपको सेल्स का आंकड़ा है तीन दशमलव चार तीन का सेल्स का आंकड़ा है। आपने इसके इस कंपनी के बारे में अभी जल्द ही न्यूज़ इसमें फ्लैश हो रही थी, न्यूज़ इसमें फ़िलहाल दिखाई देती है जिसकी कोरोना से संबंधित न्यूज़ है दोस्तों। चलिए दोस्तों हम बात करेंगे प्रॉफिट की। अगर आप नेट प्रॉफिट देखोगे, सेल्स का आंकड़ा आपने देख लिया, प्रॉफिट की बात कर लें तो माइनस पाँच करोड़ का प्रॉफिट है। अगर कैश फ्लो की बात करें छब्बीस करोड़ का फ्री कैश फ्लो है दोस्तों। चलिए दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की अगर हम बात कर लें तो 26 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, बहुत बेहतर है दोस्तों। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अगर पाँच साल का आंकड़ा देखें तेईस पर यह फिलहाल आंकड़ा दिखाई देता है। चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं return ऑन इक्विटी की। हम बात कर लें तो return ऑन इक्विटी तीन दशमलव माइनस तीन दशमलव पाँच पाँच का ओवरऑल है, जबकि पाँच साल का जीरो पॉइंट टू फोर का return ऑन इक्विटी है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें return on capital employed की, दो दशमलव तीन सात का return on capital employed है, साथ ही साथ दो दशमलव जीरो नौ का पाँच साल का average return on capital employed है दोस्तों। इसके अलावा अगर हम return ऑन एसेट की हम बात करें दोस्तों, return ऑन एसेट आप देख सकते हो माइनस दो दशमलव छः दो प्रतिशत का return ऑन एसेट है। निश्चित रूप से आपको ये आंकड़ा बेहतर फिलहाल एक माइक्रो कैप से स्मॉल कैप कंपनी के लिए आंकड़ा बेहतर दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों प्लेज परसेंटेज की बात कर ले तो प्लेज परसेंटेज फिलहाल आप देख सकते हो प्लेज परसेंटेज की संख्या नगण्य है दोस्तों।
चलिए दोस्तों, हम कंपनी का नाम देख लेते हैं। अगर आप फ़िलहाल आपने ट्रैक किया होगा तो निश्चित रूप से आप कंपनी के बारे में जान गए होंगे। मैंने आपको हाईलाइट भी बता दिया कि इसका कोरोना से सीधा संबंध है दोस्तों। कंपनी का नाम है दोस्तों स्नोमैन लॉजिस्टिक्स। जी हाँ दोस्तों, मैं स्नोमैन लॉजिस्टिक्स के बारे में ही बात कर रहा हूँ। आप देख रहे होंगे इसमें बीते दिनों बहुत ही बेहतर प्राइस सेक्शन दिखाई दे रहा है। कंपनी लगातार 40 से 55 56 के नियर अबाउट जाती हुई दिखाई दे रही है दोस्तों। बहुत ही बेहतर प्राइस एक्शन इसमें दिखाई देता है। मुझे लगता है ये आगे जाने का दमखम रखता है दोस्तों। अगर हम 50 दिन और 200 दिन के मूविंग एवरेज की बात करें तो प्राइस उसके ऊपर दिखाई पड़ता है दोस्तों। वहीं से स्टॉक ने मूवमेंट दिखाना शुरू किया है दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम अब शॉर्ट टर्म फिलहाल टारगेट की बात कर ले दोस्तों। जो शॉर्ट टर्म टारगेट आपको रखना है दोस्तों स्नोमैन के लिए आपको रखना है बासठ रुपये का, साथ ही साथ सड़सठ रुपये का। इसके अलावा आपको अगर सत्तर रुपये से ऊपर जाता हुआ स्टॉक दिखाई देता है, चूँकि इसमें बेहतर प्राइस एक्शन है दोस्तों, तो संभव है यह ऊपर जाता हुआ दिखाई दे। तो आपको निश्चित रूप से अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है और रिस्क रिवार्ड को लो करना है दोस्तों। अगर आपको प्राइस फेल होता हुआ दिखाई दे, अगर आपको इसकी समझ नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन कर लेंगे तो मैं आपको निश्चित रूप से अलर्ट कर दूंगा। लेकिन अगर आपके पास financial advisor हैं उनसे ज़रूर मदद लेते रहें। चलिए दोस्तों, हम इस पर आते हैं अपने पॉइंट पर, जहां पर आप देख रहे हो सत्तर रुपये का हमने इमीडिएट टारगेट दिया है। इसके आगे का आप फिलहाल सड़सठ से सत्तर रुपये तक का टारगेट है। सत्तर रुपये के ऊपर दोस्तों इसमें बड़ा ब्रेकआउट संभव है, जहां प्राइस इमीडिएटली नब्बे रुपये तक जा सकता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, इमीडिएटली स्नोमैन लॉजिस्टिक्स नब्बे रुपये तक जाने का दमखम रखता है। लोगों की फ़िलहाल इस पर नज़र बनी हुई है दोस्तों, बड़े बुल्स की नज़र बनी हुई है। तो मुझे लगता है आपको यहाँ पर पोजीशंस बनाना चाहिए। पोजीशंस बनाने का लेवल दोस्तों निश्चित रूप से at the current market price है दोस्तों। करंट मार्केट प्राइस पर भी आप फिलहाल बना सकते हो पोजीशंस। इसके साथ ही साथ आप पचास रुपये, उनचास रुपये, अड़तालीस रुपये तक भी पोजीशंस बना सकते हो। आपको एक stop loss रखना है दोस्तों, जो कि आपका चौवालीस रुपये का stop loss बनता है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, फोर्टी फोर रुपये का आपको stop loss रखना है और स्टॉक को आपको शॉर्ट टर्म के लिए, मतलब नेक्स्ट ट्रेडिंग डे से लेकर आपको टू ट्रेडिंग वीक्स तक आपको इस स्टॉक को रखना है। टारगेट संभव है दोस्तों, ऐसा मेरा मानना है। वैसे आप अपने financial advisor से ज़रूर सलाह ले लें दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम तीसरे स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों आपके सामने तीसरा स्टॉक है। जी हाँ दोस्तों, ये एक बेहतर कंपनी मुझे दिखाई देती है, लेकिन निश्चित रूप से एक माइक्रो कैप कंपनी है दोस्तों। इसमें लिक्विडिटी की भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप अपने financial advisor से, मैं बार-बार इसको फ़िलहाल रिकमेंड कर रहा हूं कि आप अपने financial advisor से सलाह ले लें, नहीं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल में निश्चित रूप से ज्वाइन हो जाएं ताकि इस, इस स्टॉक के लिए आपको अलर्ट मिलता रहे दोस्तों। चलिए दोस्तों हम बात करते हैं, शुरुआत करते हैं। आपके सामने मार्केट कैप है 126 करोड़ का, करंट मार्केट प्राइस है अट-, 48 का। अगर हाई लो की बात करें तो 49 का हाई है, 16 का लो है दोस्तों। साथ ही साथ स्टॉक का पी हम देख लें तो 12.2 का है। साथ ही साथ अगर हमने स्टॉक की पी देख ली तो साथ में हम इंडस्ट्री की पी भी देख लें, जहां 22.2 का इंडस्ट्री की पी मिलता है दोस्तों। वैल्यूएशन सस्ता है पहले लुक में। चलिए दोस्तों हम बुक वैल्यू की बात करें तो 44.9 का बुक वैल्यू है, जहां पर आप देख सकते हो अगर हम प्राइस टू बुक की बात करें तो 1.07 की है। अर्निंग पर शेयर 3.95 का है, बेहद ही उम्दा है दोस्तों। चलिए दोस्तों सेल्स की अगर हम बात कर लें तो 2.80 का 5 साल का एवरेज सेल रहा है। अगर हम डेप्ट की बात कर लें दोस्तों तो डेप्ट टू इक्विटी 0.06 का फिलहाल डेप्ट टू इक्विटी है। अगर डेप्ट टू इक्विटी आप देखते हैं तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो को जरूर देखना चाहिए, बहुत ही बेहद ही उम्दा है दोस्तों। 25.5% का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है दोस्तों। निश्चित रूप से आपको पॉइंट को नोट करते रहना चाहिए। रिटर्न ऑन एसेट की हम बात करें तो 7.05 का फिलहाल रिटर्न ऑन एसेट है। चलिए दोस्तों अगर हमने सेल्स देख ली तो हमने हमको आ, अब फिलहाल प्रॉफिट की बात कर लेनी चाहिए। सेल्स हो गया तो नेट प्रॉफिट की बात 10.4 करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा है। फ्री कैश फ्लो की अगर हम बात करें दोस्तों बैलेंस शीट में तो 9.14 का फ्री कैश फ्लो फिलहाल दिखाई देता है दोस्तों। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें दोस्तों 7.07 का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। अगर हम 5 साल का आंकड़ा देखें 3.29 पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 5 साल का एवरेज दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी की हम बात कर लेते हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी कितना रिटर्न मिल रहा है दोस्तों, 8.88 का रिटर्न ऑन इक्विटी ओवरऑल है, जबकि 5 साल की बात करें तो 1.14 पर रिटर्न ऑन इक्विटी। तो ये आंकड़ा कमज़ोर फिलहाल दिखाई देता है। तो दोस्तों इसका असर है इसलिए क्योंकि यह एक माइक्रो कैप कंपनी है। चलिए दोस्तों रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की अगर हम बात करें, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड आप देख सकते हो जहां आठ दशमलव आठ आठ का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है दोस्तों, रिटर्न ऑन इक्विटी 7.32 की रही है। चलिए दोस्तों रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की अगर हम 5 साल की बात करें तो 3.76 का 5 साल का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड रहा है, जो कि दोस्तों ठीक ठाक दिखाई देता है, लेकिन निश्चित रूप से रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड में गिरावट हो रही है। चलिए दोस्तों हम वैसे फ़िलहाल रिस्क रिवार्ड और प्राइस एक्शन पर फ़िलहाल इस स्टॉक को हमने चूज़ किया है। चलिए दोस्तों हम कंपनी का नाम देख लेते हैं। सबसे पहले अगर हम कंपनी का नाम देखने से पहले प्लेस परसेंटेज देखेंगे दोस्तों, आपके सामने प्लेस परसेंटेज 0.00% का है, जो कि हम हमारे फ़िलहाल इस स्टॉक के चयन में बेहतर दिखाई देता है दोस्तों। चलिए दोस्तों हम अब बात कर लेंगे डायरेक्टली हम बात करेंगे दोस्तों इसके नाम के बारे में। डिविडेंड यील्ड दोस्तों आप देख सकते हो डिविडेंड यील्ड एक दशमलव जीरो चार की रही है दोस्तों। और कंपनी का नाम है आपके सामने जग्स जगसोनपाल फार्मास्यूटिकल लिमिटेड दोस्तों। निश्चित रूप से फ़िलहाल आपको इस स्टॉक में प्राइस एक्शन अगर हम बात करें तो प्राइस एक्शन बेहतर दिखाई पड़ता है दोस्तों। 50 डीएमए से और 200 डीएमए से ये निश्चित रूप से ऊपर दिखाई पड़ता है दोस्तों। एक साल का अगर प्राइस एक्शन की बात करें तो बेहद ही उम्दा प्राइस एक्शन है दोस्तों। अगर आपको इसमें पोजीशंस बनानी है दोस्तों तो आपको एक stop loss रखना चाहिए जो चार उनतालीस रुपये का आता है दोस्तों। उनतालीस रुपये का stop loss रखना है, रह, रह, रखना चाहिए दोस्तों। आपको टारगेट कहाँ रखना है, जो कि आपका टारगेट पहला टारगेट आता है दोस्तों साठ रुपये का, साथ ही साथ पैंसठ रुपये का भी टारगेट इसमें संभव है दोस्तों शॉर्ट टर्म के लिए। शॉर्ट टर्म की बात मैंने आपको पहले ही बता रखी है, अगर आपने नहीं ध्यान दिया है तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। ये शॉर्ट टर्म की बात हो रही है तो कल के ट्रेडिंग मतलब अगले ट्रेडिंग डे से टू वीक्स के ट्रेडिंग की बात हो रही है, मतलब आप दो दिनों से आप दस दिनों तक के लिए होल्ड करेंगे इस स्टॉक को। चलिए दोस्तों, ये हमने stop loss की बात कर ली और प्राइस की बात कर ली, टारगेट की बात कर ली। निश्चित रूप से आप इन तीनों स्टॉक्स में पोजीशंस बना रख बनाए रख सकते हो। और अगर आपने आपके पास होल्ड है पोजीशंस, इसमें से किसी की होल्ड है दोस्तों, मेरी बाई रिकमेंडेशंस में सबसे ज़्यादा मैं तवज्जो देता हूं दोस्तों, अगर आपके पास इस स्टॉक की होल्डिंग है तो आपको अलर्ट रहना चाहिए और इस, इस, इस प्राइस के साथ इस टारगेट के लिए आपको होल्ड रखे रहना चाहिए, आपको अपने टारगेट पर ही निकलना चाहिए। चलिए दोस्तों, ये थी मेरी इसमें दोस्तों अगली वीडियो में हम देखेंगे निश्चित रूप से और भी स्टॉक्स के बारे में। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है दोस्तों। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अपने फैमिली मेम्बर्स दोस्तों के साथ जहां भी आप फेसबुक, व्हाट्सअप, इसके अलावा जिस भी सोशल मीडिया को आप फ़िलहाल चलाते हों उस ग्रुप्स में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। हमारे साथ बने रहने के लिए, हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।